प्रेट्ट्र श्रीकांग करमा, MBBS, MD, एनाडमी, जैसा कि हम धीरे धीरे टॉपिक में एंटर करते जा रहे हैं, अब हम थोड़े डिटेयल पॉस्चिन की तरफ बढ़ रहे हैं हम इसके बाद में एक इंडिविजल मसल को ले करके उनका ओरिजिन पढ़ेंगे, इंसर्शन पढ़ेंगे, और उसका एक्षन भी पढ़ेंगे, डिटेयर में पढ़ेंगे, अभी तक तो यह ज़स्ट हम सुपर्फिर्शल देखते जा रहे हैं, लेकिन यहां पर एक टुई-क युजर के लिए कि कौन-कौन सी कुष्टन्स रिसेंट नीट एक्जामस में आ रहे हैं, एंसर्पीज़ चंडिगड में आ रहे हैं, जो हम सभी इस्टूरेंट्स के लिए फूट-फूट हो सकते हैं, और हम इसको इंट्रेस्टिंग वे में याद रख सकते हैं, इस वीडि लिए अपनिटिक पार्ट होता है, उससे निकलता है और लेक्टर लिए और इंट्रिवस्ट्वर सर्कस में इंसर्ट रहाता है, तो यह मसल ऐसा निक हो और यहाँ रहे हैं, तो हमें एक एक इलाश्टिक बैंड थोडी बनाते हैं, कि अगर कोई रवर्ड बैंड यहां लग अगर यह आगे मुव करें, तो शोल्टर जोयंट का एंगल कम हो, और अगे मुव और कम हो, और अगे मुव और कम हो, अगर यह मसल कॉंटेट कर रही है, तो यह इसको मुव करें, जिसके कामें शोल्टर जोयंट का एंगल कम हो रहें, and you know, the decrease in the angle of the joint is known as friction, so definitely, पेक्टरिस म is responsible for the flexion, अच्छा, एक और चीज़ देखें, अगर हमारा, हाँ, flex हो, तो यह पेक्टरिस मेजर मुव जब कॉंटेट करें, तो यह हमारा अपर यह पीछे की तरफाए, और जो यह पीछे की तरफाए, तो यह एंगर जो है, वो बढ़ रहाए, so yes, this पेक्टरिस मेजर मुव is also responsible for the extension, getting the point, means the पेक्टरिस मेजर मुव is responsible for the flexion in extended arm, and it is responsible for the extension in flexed arm, अब आप यह बताए, कि यह हम flexion, extension, flexion, extension, कब करते हैं, definitely, जब हम कहीं चड़ते हो, रोपिंग कर रहा है, यह सिर्फ कभी हम क्लाइंग कर रहा है, तब यह movement बताए, flexion, extension, flexion, extension, yes, flexion, extension, extension, flexion, extension, that's why the pectoralis major muscle is known as climber's muscle, mcq, this is the recent mcq exam, आश in your new exam, so no excuse with this factor, which muscle is known as climber's muscle, yes, pectoralis major is known as climber's muscle, लेकिन हम बाद में देखेंगे, कि latissimus dorsi muscle, यह बाली, latissimus dorsi muscle, इसको भी climber's muscle बोलते हैं, लेकिन इसका detail हम बाद में देखेंगे, कि अगर दोनो option हमारे साम देखेंगे, तो best answer, latissimus dorsi, और उसके बाद second answer हमको pectoralis major करना है, क्यों, यह हम बात की बीडियो में देखेंगे, pectoralis major muscle का एक और important mcq, जो कि हम पहले देख चुके हैं, because this pectoralis major muscle is supplied by the two nose, lateral pectoral nerve and the medial pectoral nerve, that's why it is the classical example of the, this is the classical example of the hybrid muscle, or yes, composite muscle, muscle which is supplied by the two nose, so remember this is another mcq for you, yes, what are the other mcq, surgery में यह question आपके लिए बहुत important है, कि pectoralis major muscle, यह muscle जो होती है, वो breast का bed बनाती है, तो कई सारे operative procedure, जैसे कि mastectone को operation है, वहाँ पर हमको pectoralis major muscle को cut करना पड़ सकता है, तो आपको यह fact याद रखना है, आपको और यह भी याद रखना है, कि कुछ condition ऐसे रहते हैं, जब हम pectoralis major muscle को muscle grafting में use कर सकते हैं, so these all are the various filter points about the pectoralis major muscle, thank you very much.